तो दोस्तों अगर आप अपना खुद का adsense account क्रिएट करना चाहते हो आपका वेबसाइट के लिए और अप्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो आपके लिए है। तो दोस्तों अगर इस चैनल में आप लोग नए हो तो subscribe जरूर करें। तो दोस्तों पहले आपको गूगल में सर्च कर लेना है google adsense, ऐसे करके आपको google adsense यहाँ पर सर्च कर लेना है। पहले जो यहाँ पर लिंक है, यहाँ पर adsense अर्निंग करके करके जो पहले यहाँ पर लिंक है यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर गेट स्टार्टेड यहाँ पर दिख रहे हैं, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हो अगर नए हो तो। उसके बाद आपका ईमेल पहले से लॉगिन होना चाहिए, तो मैं लॉगिन करके रखा हूँ, उस पर क्लिक करना होगा। करने के बाद आपका जो वेबसाइट है यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद adsense का कोई इन्फॉर्मेशन सजेस्ट आप लेना चाहते हो अपडेट वगैरह, तो इसको येस करके रखना है। उसके बाद आपका जो कंट्री है, जैसे मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया में यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा। इंडिया सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर I have read agree accept यहाँ पर क्लिक करना होगा। फिर स्टार्ट यूजिंग adsense यहाँ पर क्लिक करना होगा। आपको इस टाइप का ऑप्शन आएगा। उसके बाद पहले जो पेमेंट ऑप्शन का है इसको फिलअप करना होगा, तो पहले मैं इसको फिलअप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर कुछ अलग सा डिटेल्स है तो मैं इसको नहीं रखना चाहते हूँ, तो इसको मैं तो ये ठीक डिटेल्स नहीं है। तो यहाँ पर अगर आपको ही ऐसे टाइप का पहले आ रही है तो यहाँ पर जो क्रिएट पेमेंट प्रोफाइल है यहाँ पर क्लिक करना होगा। फिर इसको आपको इंडिविजुअल सिलेक्ट करके रखना है, बिजनेस इंडिविजुअल, तो बिजनेस नहीं है इंडिविजुअल है, तो इंडिविजुअल आपको करना है। उसके बाद आपका जो नेम है यहाँ पर देना होगा, जैसे मैं यहाँ पर नेम दे रही हूँ, तो ये ऑप्शन है, दे भी सकते हो नहीं भी दे सकते हो, मैं यहाँ पे दे नहीं दूंगा। चलो सबमिट। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो पेमेंट ऑप्शन था वो यहाँ पर ग्रीन मार्क हो गया है, वो अभी मेरा जो पेमेंट यहाँ पर इंफॉर्मेशन था वो सबमिट हो गया है। उसके बाद आ रही है ऐड, ठीक है, तो इसको आपको एक्सप्लोरर पे क्लिक करना होगा। We can not preview area in fame, I fame problem है यहाँ पर बोल रहे हैं, तो कोई बात नहीं, ऑटो एड्स, तो यहाँ पर ऑटो ऐड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद जो भी है यहाँ पर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है अभी, तो फिलहाल यहाँ पर अप्लाई साइट पे अप्लाई टू साइट पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पर सेव पे क्लिक करना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लेस गो जो ये, इसका जो ऑप्शन था ये भी क्लियर हो गया। उसके बाद लेस गो पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर जो कोड मिल रहा है आपको, इसको आपको कॉपी करना है। कॉपी करके आपको वेबसाइट के अगर ब्लॉगर है तो ब्लॉगर लॉगिन कर लेना, अगर वर्डप्रेस है तो वर्डप्रेस लॉगिन कर लेना पहले। तो मेरा वर्डप्रेस में है तो मैं वर्डप्रेस लॉगिन कर रहा हूँ। पर आपको आपका जो थीम है उसका हेडर में जाना है, उसका हेडर में जाना है, आपका थीम का हेडर में जाना है। जैसे मैं वर्डप्रेस में हूँ तो यहाँ पर अपीयरेंस पे क्लिक करके आपको जो थीम फाइल एडिट है, यहाँ पर भी आप जा सकते हो। नहीं तो आप यहाँ से नहीं कर पा रहे हो तो यहाँ पर प्लगइन पे जाके आके इंसर्ट हेडर कोई कोई प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो। मैं पहले यहाँ पर करके आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पर जाना है थीम फाइल एडिट पे, उसके बाद आपको यहाँ पर हेडर फाइंड करना होगा। यहाँ पर जो हेडर पीएचपी है यहाँ पर क्लिक करना होगा। करने के बाद जहाँ पर हेडर क्लोज हो रही है वहाँ पर आपको एंटर देना है। एंटर देने के बाद आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। नहीं तो आप यहाँ भी पेस्ट कर सकते हो। हेडर जो हेडर स्टार्ट हुआ है उसके बाद एक एंटर देना है, फिर यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर जो अपडेट फाइल है यहाँ पर क्लिक करना होगा। और अगर आप यहाँ पर कोई फाइंड नहीं कर पा रहे हो अगर, तो यहाँ पर प्लगइन इंस्टॉल करके भी कर सकते हो। प्लगइन के अंदर ऐड न्यू पे यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इंसर्ट हेडर लिख के यहाँ पर सर्च करना होगा। उसके बाद जो येलो कलर का है इसको आपको इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। करने के बाद इसको एक्टिव कर देना है। फिर आपको यहाँ पर जो सेटिंग ऑप्शन है यहाँ पर होल्ड करके आपको यहाँ पर दिख जाएगा W P header and footer, यहाँ पर क्लिक करना होगा। फिर आपको यहाँ पर हेडर पे आपका जो कोड है adsense का, यहाँ पर इस कोड को कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। फिर आपको एक बार यहाँ पर आपका जो भी कैचेस प्लगइन है उसको यहाँ पर एक बार क्लियर कर देना है कैचेस, ठीक है। करने के बाद आपको यहाँ से रिक्वेस्ट रिव्यू पे डालना है, क्लिक करना होगा। तो दोस्तों अगर आपका वेबसाइट पे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपका यहाँ पर सक्सेस आपका मैसेज आ जाएगा। अगर कुछ प्रॉब्लम भी है तो वो भी आपको ईमेल में आ जाएगा। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना ऐसे टाइप के वीडियो पाने के लिए।